Hello guys, welcome back in English यान। सो गाइज, आज के इस वीडियो को एंड तक आपको ज़रूर देखना है, क्योंकि गाइज आज के इस एक ही वीडियो में English grammar के जितने भी वर्ड्स हैं, जितने भी हेल्पिंग वर्ब्स हैं, जितने भी इम्पॉर्टेंट Modal verbs हैं, उन सभी को कवर करने वाले हैं। अगर पॉसिबल है तो आप इनके नोट्स भी ज़रूर बना लेना साथ साथ में। ओके, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज चलिए सबसे पहले हम देखने वाले हैं हैविंग टू के बारे में। तो गाइज हैविंग टू का मतलब होता है किसी को कोई काम करना पड़ रहा है। तो पड़ रहा है ये तो हो गया हमारा प्रेजेंट टेंस के लिए, लेकिन यदि अगर हम चाहे तो इसी को हम पास्ट टेंस के लिए भी बना सकते हैं, यानी कि किसी को कोई काम करना पड़ रहा था, इस सेंस के लिए भी हम हैविंग टू का यूज कर सकते हैं। ओके, आइए अब इसके स्ट्रक्चर को जान लेते हैं। देखिए इसके स्ट्रक्चर में सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद में हमको लगानी है हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद में हैविंग टू को हमको लगाना है, उसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी और बाद में आएगा object. Subject plus helping verb plus having to plus V one यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और देन लास्ट में आएगा हमारा ऑब्जेक्ट। अच्छा, अब देखिए अगर हमें किसी सेंटेंस का यानी कि सेंटेंस का टेंस चेंज करना है तो हम केवल इस स्ट्रक्चर में बिना कोई छेड़छाड़ किए केवल हेल्पिंग वर्ब को चेंज करते जाएंगे। ओके, यानी कि टेंस के हिसाब से हेल्पिंग वर्ब जो है वो चेंज होती जाएगी। जैसे मान लो एक एग्जाम्पल है, जैसे कि मुझे पढ़ना पड़ रहा है, तो मैं कहूंगी इसे English में कि I am having to study, यानी कि मुझे पढ़ना पड़ रहा है। तो ये तो हो गया प्रेजेंट वाला सेंटेंस, यानी कि ये सेंटेंस जो है वो प्रेजेंट में है, क्योंकि यहाँ पर सेंटेंस के आखिर में आया है करना, यानी कि मुझे पढ़ना पड़ रहा है। तो सेंटेंस के आखिर में आया है है, तो ये सेंटेंस हो गया हमारा प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस, मुझे पढ़ना पड़ रहा है, I am having to study. अब देखिए इस सेंटेंस में आई ये जो है वो सब्जेक्ट है, उसके बाद में आई के बाद में हेल्पिंग वर्ब आई है एम। तो गाइज यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि प्रेजेंट में अगर सेंटेंस होगा तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हम इज एम आर का यूज करेंगे। यहाँ पर आई ये सब्जेक्ट है, इसलिए हमने यहाँ पर एम इस हेल्पिंग वर्ब को यूज किया है। अब यदि इसी सेंटेंस को हमको पास्ट में बनाना है, जैसे कि मुझे पढ़ना पड़ रहा था, तो इस सेंटेंस के पीछे अगर था थी थे होंगे तो ये सेंटेंस हो जाएगा हमारा पास्ट टेंस का सेंटेंस। तो मुझे पढ़ना पड़ रहा था, इसे हम English में कहेंगे I was having to study. तो यहाँ पर वॉज वर आएंगे पास्ट टेंस के लिए। तो प्रेजेंट टेंस में हम इज एम आर का यूज करेंगे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, और पास्ट टेंस के लिए हम वॉज वर का यूज करेंगे। और इज एम आर का यूज हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के लिए करते हैं और वॉज वर का यूज हम पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस के लिए करते हैं। ओके, चलिए और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। उसे खेलना पड़ रहा है, उसे खेलना पड़ रहा है। He is having to play, he is having to play. तो यहाँ पर भी देखिए ही इज सब्जेक्ट के साथ में हमने इज का यूज किया है क्योंकि सेंटेंस ये प्रेजेंट टेंस में है। अब देखिए ये वाला सेंटेंस जो है ये हमने पास्ट टेंस के लिए लिखा है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, मुझे दौड़ना पड़ रहा था, मुझे दौड़ना पड़ रहा था। I was having to run, I was having to run, मुझे दौड़ना पड़ रहा था। अब देखिए सेंटेंस के लास्ट में अगर था, थी, थे होंगे तो वो सेंटेंस हम पास्ट का सेंटेंस कंसिडर करते हैं। तो मुझे दौड़ना पड़ रहा था, तो ये हो गया हमारा पास्ट टेंस का सेंटेंस। तो इसलिए हमने यहाँ पर आई के, आई इस सब्जेक्ट के साथ में वॉज का यूज किया है। I was having to run, मुझे दौड़ना पड़ रहा था। सो गाइज इन शॉर्ट यहाँ पर आपको इस चीज़ को याद रखना है कि सेंटेंस अगर प्रेजेंट में होगा तो इज एम आर के साथ हम हैविंग टू का यूज करेंगे और सेंटेंस अगर पास्ट टेंस का होगा तो वॉज वर के साथ हम हैविंग टू को यूज करेंगे। बाकी जो कुछ भी इसमें बचा है वो सब कुछ स्ट्रक्चर के हिसाब से सेम रहेगा, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं होंगे। ओके, सो आई होप यहाँ पर हैविंग टू का यूज आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं जो कि है could have. Could have. So guys could have का मतलब होता है कर सकते थे या फिर पास हो सकती थी, कर सकते थे या फिर पास हो सकती थी। सो could have के दो मीनिंग होते हैं, पहला है कर सकते थे और दूसरा है पास हो सकती थी। इन दोनों सेंस के लिए हम could have का यूज करेंगे। सो, किसी काम को आप कर सकते थे पास्ट में या फिर पास्ट में आपके पास में कोई चीज हो सकती थी, इस सेंस के लिए हम could have का यूज करेंगे। चलिए गाइज अब हम जान लेते हैं इसके स्ट्रक्चर को। तो इसके स्ट्रक्चर में सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद में आएगा could have, उसके बाद में यहाँ पर देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं बल्कि वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी और लास्ट में आएगा object. Subject plus could have plus V three plus object. देखिए फॉर एग्जाम्पल, तुम वहां जा सकते थे, तुम वहां जा सकते थे। सो देखिए इसकी English कैसे बनेगी, you could have gone there. तुम वहां जा सकते थे, you could have gone there. तो इस तरह से तुम किसी काम को कर सकते थे पास्ट में, जैसे कि तुम वहां जा सकते थे, तुम वहां खेल सकते थे, तुम वहां सो सकते थे, तुम किसी चीज को ला सकते थे, तुम किसी को पीट सकते थे, तुम उसे बता सकते थे। तो इन सब के सेंस के लिए हमको could have को यूज करना है। तो इस प्रकार इस स्ट्रक्चर के हिसाब से हम इन सब सेंस के लिए could have का यूज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले हमने सब्जेक्ट लिख दिया है, उसके बाद में आया है could have, उसके बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म आई है और लास्ट में हमको ऑब्जेक्ट लिख देना है, अगर सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है तो। गाइज यहाँ पर आपको एक चीज़ याद रखनी है कि अगर किसी सेंटेंस में Modal verb आया है और उसके साथ में यदि हैव जुड़ा हुआ है तो उसके साथ में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, वी थ्री आएगी। कौन सी फॉर्म? वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है वहां पर और उसके बाद में हमारा ऑब्जेक्ट आएगा। इसीलिए यहाँ पर हमने गो इस वर्ब की थर्ड फॉर्म गॉन का यूज किया है। तुम वहां जा सकते थे, you could have gone there. तो ये तो हुआ कर सकते थे इस वाले सेंस का एग्जाम्पल। अब देखिए पास हो सकती थी इस वाले सेंस के लिए हम और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे पास कार हो सकती थी, तो यहाँ पर देखिए ये वाला सेंस बनकर आ रहा है, जैसे कि कोई चीज आपके पास में हो सकती थी, पास हो सकती थी, तुम्हारे पास कार हो सकती थी। तो गाइज इसे हम English में कैसे कहेंगे? You could have a car, you could have a car, तुम्हारे पास कार हो सकती थी। You could have a car, आपके पास कार हो सकती थी। अब मैं आपको ऐसे भी कह सकती हूँ कि आपके पास में पैसे हो सकते थे, आपके पास में बंगला हो सकता था, या फिर आपके पास बाइक हो सकती थी, घर हो सकता था। सो इस तरह से कोई भी चीज़ जो मैं चाहती हूँ कि आपके पास हो सकती थी, तो इस प्रकार के सेंस में could have के बाद में हमको उस नाउन को, उस चीज़ को लिख देना है। जैसे कि यहाँ पर हमने, अ, कार हो सकती थी ऐसा कहा है, तो हमने अ कार लिख दिया है, कार इस नाउन को हमने लिख दिया है। लेकिन जब हम could को लगा देते हैं, जैसे कि could have यहाँ पर हमने यूज किया, तो उस काम की पॉसिबिलिटी जो है वो कम हो जाती है। यहाँ पर हमको इस चीज को याद रखना है। ओके, अब देखिए नेक्स्ट जो कि है हमारा अबाउट टू। अब देखिए अबाउट टू का हिंदी में मतलब होता है करने वाले हैं, करने वाले हैं, ये सेंस जब निकल कर आता है तब हम अबाउट टू का यूज करेंगे। तो करने वाले हैं इसका मतलब होता है किसी काम को करने वाले हैं या फिर कोई काम करने वाले हैं। तो जब आप कोई काम करने वाले हैं तब आप अबाउट टू का यूज कर सकते हो। अब देखिए इसके लिए भी हम प्रेजेंट और पास्ट में दोनों में सेंटेंसेस बना सकते हैं। इन दोनों टेंसेस के लिए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें भी सेम वही बात है, प्रेजेंट के लिए हम इज एम आर की सीरीज को यूज करेंगे और पास्ट टेंस के लिए वॉज वर को लगाएंगे। तो चलिए अब देख लेते हैं इसके स्ट्रक्चर को। सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद में अबाउट टू का यूज हम करेंगे, उसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, मेन वर्ब आएगी और लास्ट में आएगा हमारा ऑब्जेक्ट।
So the structure is subject plus helping verb plus about to plus V one plus object. चलिए इसे समझते हैं एग्जाम्पल्स के साथ। जैसे कि मैं जाने वाला हूँ, अगर हमें कहना है मैं जाने वाली हूँ या फिर मैं जाने वाला हूँ, तो हम कैसे कहेंगे इसे? I am about to go. I am about to go, मैं जाने वाला हूँ। I am about to go. अब देखिए यहाँ पर सेंटेंस प्रेजेंट में है, क्योंकि यहाँ पर हु आया है, इसीलिए हमने यहाँ पर आई इस सब्जेक्ट के साथ में एम को यूज किया है, एम इस हेल्पिंग वर्ब को यूज किया है। यदि सेंटेंस पास्ट में होता, पास्ट का होता, तो हम वॉज वर का यूज करते सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो इस तरह से कोई काम होने वाला है या फिर कोई काम को आप करने वाले हो, इस वाले सेंस में हम अबाउट टू का यूज करेंगे। अब इसी सेंटेंस को अगर हमको पास्ट के लिए बनाना है, जैसे कि मैं जाने वाला था, तो हम कैसे कहेंगे? I was about to go. अब यहाँ पर आई इस सब्जेक्ट के साथ हम सिंपली वॉज को लगा देंगे, क्योंकि ये सेंटेंस जो है वो पास्ट का हो जाएगा, इसीलिए। चलिए अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं इसी में। वह रोने वाला है, वह रोने वाला है यानी कि वह अब रोने जाने वाला है, तो इसे हम कैसे कहेंगे? He is about to cry. He is about to cry. ये भी सेंटेंस प्रेजेंट के लिए हम बोल रहे हैं, इसीलिए हमने यहाँ पर इज इस हेल्पिंग वर्ब को यूज किया है। He is about to cry, वह रोने वाला है, यानी कि वह बस अब रोने ही वाला है। He is about to cry. और यदि हमें कहना है कि आ, वह अब सोने वाला है, तो हम कैसे कहेंगे इसे? He is about to sleep. He is about to sleep. उसी तरह से अगला देखिए, तुम जाने वाले हो, तो इसे हम कैसे कहेंगे? You are about to go. उसी तरह अगला देखिए, तुम आने वाले हो, इसे कैसे कहेंगे? You are about to come. You are about to come, तुम आने वाले हो। तो इस तरह से तुम कोई काम करने वाले हो या फिर कोई और कोई काम करने वाला है, इसे बताने के लिए हम अबाउट टू का यूज करेंगे। यहाँ पर ध्यान में लेना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज हम करेंगे। तो इस तरह से कोई काम करने वाले हैं या फिर कोई काम करने वाला था, तब भी हम अबाउट टू का इस्तेमाल करेंगे। पास्ट और प्रेजेंट इन दोनों के लिए हम अबाउट टू का यूज इस तरह से करते हैं।
हमको क्या करना है यहाँ पर केवल टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब्स चेंज करने हैं। प्रेजेंट के लिए इज एम आर यूज होंगे और पास्ट के लिए वॉज वर यूज होंगे। ओके, अब चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं जो कि है would have. अब देखिए would have के भी दो सेंस निकल कर आते हैं, जिसमें से पहला है पास होगा और इसका दूसरा सेंस है काम कर चुका होगा। पास होगा या फिर काम कर चुका होगा। तो कोई चीज किसी के पास होगी या फिर कोई व्यक्ति किसी काम को कर चुका होगा, इन दोनों सेंस के लिए हम would have को यूज करेंगे। चलिए अब इसके स्ट्रक्चर को देख लेते हैं। सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद में आएगा would have, उसके बाद में यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं बल्कि थर्ड फॉर्म आएगी और लास्ट में आएगा हमारा object. Subject plus would have plus V three plus object. ये हुआ हमारा would have का स्ट्रक्चर। अब जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मुझे कहना है उसके पास किताब होगी, तो इसे मैं English में कैसे कहूँगी? He would have a book. So उसके पास किताब होगी, इसे कहेंगे he would have a book. उसी तरह मान लो अगर कहना है वह खेल चुका होगा, तो इसे कैसे कहेंगे English में? He would have played. He would have played. यहाँ पर प्ले इस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाएगी, यानी कि प्ले इस वर्ब को ईडी लग जाएगा लास्ट में। So he would have played, वह खेल चुका होगा। उसी तरह नेक्स्ट देखिए, वो खा चुके होंगे। They would have eaten. They would have eaten. यहाँ पर ईट इस वर्ब की थर्ड फॉर्म हमने यूज की है जो कि है ईटन। वो खा चुके होंगे, they would have eaten. So इस तरह से would have के बाद में हमको वर्ब की थर्ड फॉर्म को यूज कर लेना है और किसी के पास कोई चीज होगी इसे बताने के लिए हम would have के बाद जो भी चीज उसके पास है उस नाउन का यूज हम कर लेंगे, उस चीज को हम वहां पर यूज कर लेंगे would have के बाद। ओके, सो इस तरह से would have को हम यूज कर सकते हैं। सो गाइज नेक्स्ट है हमारा इसमें can be. अब हम can be के यूज को सीखेंगे। Can be का मतलब होता है हो सकते हैं, हो सकते हैं। कोई व्यक्ति कहीं पर हो सकता है, हो सकती है या फिर कहीं कुछ चीज हो सकती है, इस सेंस के लिए हम can be का यूज करेंगे। इसके स्ट्रक्चर में सबसे पहले हमको सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद में can be को लिखना है और उसके बाद में आएंगे other words. Subject plus can be plus other words. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल वह घर पर हो सकता है, तो हम इसे कह सकते हैं he can be at home. He can be at home, वह घर पर हो सकता है। यहाँ पर हम can be की जगह मे बी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि वह घर पर हो सकता है, यहाँ पर हम संभावना जता रहे होंगे।
कि वह घर पर हो सकता है, तो हम यहाँ पर can be के जगह मे बी का भी यूज कर सकते हैं। He may be at home, यानी कि शायद वह घर पर होगा। उसी तरह अगर कहना है कि रूहान स्कूल में हो सकता है, रूहान जो है वो स्कूल में हो सकता है, तो हम कैसे कहेंगे? Ruhan can be in school, Ruhan can be in school, यानी कि रूहान जो है वो स्कूल में हो सकता है। तो इस तरह से हम can be का यूज कर सकते हैं। चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं जो कि है will be. Will be का मतलब होता है रहा होगा, होगी, होंगे, है ना। मतलब कि कोई किसी काम को कर रहा होगा, इस टाइप का सेंस यहाँ पर आएगा। तो will be का मतलब होता है रहा होगा। अब देखिए ये जो काम कोई कर रहा होगा, ये वाला जो काम है ये फ्यूचर के लिए हम बात कर रहे हैं। फ्यूचर में कोई काम कर रहा होगा तब हम will be का इस्तेमाल करेंगे। तो इस तरह से आने वाले समय में कोई किसी काम को कर रहा होगा ये बताने के लिए हम will be का यूज करेंगे। अब आइए इसके स्ट्रक्चर को हम जान लेते हैं। सबसे पहले इसमें सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद में will be आएगा, फिर आएगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी और लास्ट में आएगा object. Subject plus will be plus V one plus I N G plus object. अब देखिए फॉर एग्जाम्पल अगर हम कह रहे हैं कि वह खेल रहा होगा, यानी कि प्रेजेंट की हम बात नहीं कर रहे हैं बल्कि हम फ्यूचर के लिए बोल रहे हैं कि वह खेल रहा होगा, तो हम इसे English में कहेंगे he will be playing. He will be playing. Play इस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म को आईएनजी लगा है, यानी कि ये जो कार्य है वो कंटिन्यूटी में है, शुरू है, यानी कि ये जो कार्य है वो कंटिन्यूटी में हम बता रहे हैं कि वह आने वाले समय में खेल रहा होगा। He will be playing, वह खेल रहा होगा। उसी तरह अगर हमें कहना है कि वो या फिर वे खा रहे होंगे, इसे हम कहेंगे they will be eating. They will be eating, वे खा रहे होंगे या फिर वो खा रहे होंगे। They will be eating. Eat इस वर्ब को यहाँ पर हमने आईएनजी लगा दिया है। ओके, तो गाइज इस तरह से कोई किसी काम को फ्यूचर में कर रहा होगा ये बताने के लिए हम इजीली will be का इस्तेमाल करेंगे। ओके, चलिए अगला देखते हैं जो कि है could. अब could का मतलब होता है कोई व्यक्ति किसी काम को कर सका या फिर कोई व्यक्ति किसी काम को कर पाया, तो ये जताने के लिए हम could का इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए इसके स्ट्रक्चर में सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद में could, फिर आएगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और then last में आएगा object. Subject plus could plus V one plus object.
जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे कहना है कि मैं नहीं गा पाई या फिर मैं नहीं गा पाया, तो हम इसे कैसे कहेंगे? I could not sing या फिर I couldn't sing. उसी तरह अगर मुझे कहना है कि वह नहीं आ पाया तो मैं कहूँगी ही कुडंट कम और ही could not come, यानी कि वह नहीं आ पाया या फिर वह नहीं आ सका। सका या फिर पाया, इन दोनों सेंस के लिए हम could का यूज करेंगे। यहाँ पर सेंटेंस नेगेटिव है इसलिए हमने यहाँ पर नॉट का यूज किया है। अगर सेंटेंस पॉजिटिव होगा तो हम नॉट का यूज नहीं करेंगे। उसी तरह अगर कहना है कि मैं नहीं देख सकी, मैं नहीं देख सकी, तो हम इसे कहेंगे I couldn't सी या फिर I could not see, यानी कि मैं नहीं देख सकी या फिर मैं नहीं देख पाई। ओके, इस तरह से हम could का यूज करेंगे। नेक्स्ट है हमारा हैज have. अब देखिए हैज have का यूज हम सिंपल प्रेजेंट टेंस के लिए करते हैं। इसका स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट प्लस हैज और have and then object. काफी सिंपल है, इनमें हमको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं होती है। सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना होता है, फिर, अ, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग have या हैज आएंगे एंड then last में ऑब्जेक्ट आएगा। चलिए इनको भी हम एग्जाम्पल्स के द्वारा समझ लेते हैं। उससे पहले जान लेते हैं कि हैज have का मतलब यानी कि किस सेंस में हम इनका यूज करेंगे। जैसे कि हमें कहना है कि किसी के पास कुछ है, किसी के पास कोई चीज है, ये जब हमें बताना होता है तब हम सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हैज और have का यूज करते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मुझे कहना है कि मेरे पास कार है, तो मैं इसे कहूंगी I have a car, I have a car, मेरे पास कार है। उसी तरह अगर कहना है कि आपके पास घड़ी है, तो मैं कहूंगी you have a watch, you have a watch, आपके पास घड़ी है। उसी तरह अगर मुझे कहना है कि उसके पास काफ़ी सारे पैसे हैं, तो मैं इसे कहूंगी he has lot of money, he has lot of money, उसके पास काफ़ी सारे पैसे हैं। तो इस तरह से गाइज हम have और हैज को यूज कर सकते हैं। अब आप में से काफ़ी बच्चे सोच रहे होंगे कि हैज को कब यूज़ करेंगे किसके साथ और have को किसके साथ यूज़ करेंगे। तो देखिए ही she it, ये अगर सब्जेक्ट होंगे ही she it, तो इनके साथ हम हैज का यूज़ करेंगे और बाकी जो बचे हैं हमारे सब्जेक्ट्स जो कि है आई वी you they, इनके साथ हम have को यूज़ करेंगे। ही she it के साथ हैज का यूज़ होगा और आई वी you they इनके साथ हम have को यूज करेंगे। तो इस तरह से ही she it, हाँ और एक बात, ही she it के साथ कोई व्यक्ति या फिर किसी व्यक्ति का नाम अगर होगा तो वहां पर भी हम उसके साथ हैज़ का यूज करेंगे। तो ही, she, it या फिर किसी व्यक्ति का नाम अगर होगा तो हम हैज़ का यूज करेंगे और बाकी जो भी बचे सब्जेक्ट्स हैं उनके साथ हम हैव को यूज करेंगे। अब नेक्स्ट है हमारा May have. May have का मतलब होता है शायद होगा। तो देखिए इसके स्ट्रक्चर में सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद में May have, फिर इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं बल्कि वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी और देन ऑब्जेक्ट आएगा। Subject plus may have plus V three plus object. चलिए जान लेते हैं एग्जाम्पल्स को। उसके पास शायद कार होगी, तो हम इसे कहेंगे he may have a car. उसके पास शायद कार होगी, he may have a car. यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि शायद होगी, हमको इस बात की श्योरिटी नहीं है। हम यहाँ पर पॉसिबिलिटी बता रहे हैं कि उसके पास शायद कार होगी, हमको इस बात की पक्की जानकारी नहीं है कि उसके पास में कार है। तो इस तरह से जहाँ पर हमें संभावना जतानी होती है वहाँ पर हम May have को यूज करते हैं। उसके बाद वह शायद सो चुका होगा, he may have slept, he may have slept. उसी तरह अगर कहना है वह शायद खेल चुका होगा तो हम इसे कहेंगे he may have played, he may have played. यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज हम करेंगे, प्ले इस वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लेड को यूज करके। तो इस तरह से हम May have को यूज करेंगे। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं जो कि है should. अब should का मतलब होता है चाहिए। क्या चाहिए? सलाह चाहिए। किसी को राय देनी है या फिर किसी से लेनी है, इस वाले केस में हम should को यूज करेंगे। इसके स्ट्रक्चर में सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर आएगा should, फिर आएगी यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और बाद में object. Subject plus should plus V one plus object. Example देखिए, तुम्हें जाना चाहिए। यहाँ पर मैं सलाह दे रही हूँ किसी को कि तुम्हें अब जाना चाहिए, तो इसे कहेंगे you should go. तुम्हें जाना चाहिए, you should go. यहाँ पर वी वन यूज होगा, इसलिए यहाँ पर गो लिखा है हमने। गो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है, सो तुम्हें जाना चाहिए, you should go. उसे सोचना चाहिए, he should think, he should think. उसके बाद है हमें देखना चाहिए, we should see, we should see. तो गाइज इस तरह से आप should का इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी को कुछ करना चाहिए इस वाले सेंस में। नेक्स्ट concept है डू और डज।
अब डू और डज का इस्तेमाल जो है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस यानी कि सिंपल प्रेजेंट टेंस में नेगेटिव सेंटेंसेस और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने के लिए किया जाता है। तो नेगेटिव सेंटेंसेस का जो स्ट्रक्चर है वो इस तरह से होगा। सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद में डू और डज आएंगे, फिर नॉट आएगा, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी वी वन, देन लास्ट में आएगा ऑब्जेक्ट। और यदि इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाना है तो डू और डज को सब्जेक्ट से हमको पहले लिखना होगा, यानी कि स्टार्टिंग में डू और डज आएंगे, उसके बाद आएगा सब्जेक्ट और रेस्ट बचा हुआ स्ट्रक्चर जो है वो सेम रहेगा और लास्ट में आएगा क्वेश्चन मार्क। यहाँ पर नेगेटिव सेंटेंसेस के लिए इसका सेंस होगा कोई कुछ नहीं करता है, यानी कि कोई किसी काम को नहीं करता है। इस वाले सेंस में हम डू और डज का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, वह नहीं आता है, ही डज नॉट कम। वह नहीं आता है, ही डज नॉट कम, या फिर ही डजेंट कम। यहाँ पर डज नॉट को हम इसके कॉन्ट्रैक्शन फॉर्म में यानी कि डजेंट इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ही डजेंट कम, वह नहीं आता है। उसके बाद देखिए, आप नहीं सोचते, यू डू नॉट थिंक या फिर यू डोंट थिंक। आप नहीं सोचते, यू डू नॉट थिंक या फिर यू डोंट थिंक। उसके बाद अब हम एक इंटरोगेटिव सेंटेंस ले लेते हैं। क्या वे नहीं खाते? डू दे नॉट ईट। क्या वे नहीं खाते? डू दे नॉट ईट। यहाँ पर देखिए ये इंटरोगेटिव सेंटेंस है, इसीलिए हमने डू को स्टार्टिंग में लिखा है सब्जेक्ट से पहले। यहाँ पर इस सेंटेंस में दे ये सब्जेक्ट है और लास्ट में आएगा क्वेश्चन मार्क। क्या वे नहीं खाते? डू दे नॉट ईट। तो यहाँ पर जो दो ऊपर वाले सेंटेंसेस है वो नेगेटिव वाले सेंटेंसेस है और जो नीचे वाला थर्ड वाला सेंटेंस है वो एक इंटरोगेटिव सेंटेंस है। इसके बाद नेक्स्ट है शुड बी। शुड बी के भी दो मतलब होते हैं, पहला है होना चाहिए और दूसरा है रहा होना चाहिए। होना चाहिए और दूसरा है रहा होना चाहिए। किसी को कहीं पर होना चाहिए या फिर किसी ने कुछ कर रहा होना चाहिए, इस वाले सेंस में हम शुड बी का यूज करेंगे। इसके स्ट्रक्चर में सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, उसके बाद में शुड बी और लास्ट में अदर वर्ड्स जो होंगे वो आएंगे। Subject plus should be plus other words. जैसे कि उसे घर पर होना चाहिए, he should be at home. उसे घर पर होना चाहिए, he should be at home. उसके बाद है मुझे देख रहा होना चाहिए, I should be watching, मुझे देख रहा होना चाहिए, I should be watching. उसके बाद है उसे पढ़ रहा होना चाहिए, ही should be studying, उसे पढ़ रहा होना चाहिए, ही should be studying. तो इस तरह से होना चाहिए या फिर किसी को कुछ कर रहा होना चाहिए, इन दोनों वाले सेंस में हम should be का इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट है can. Can का मतलब होता है सकता है। Can का मतलब होता है सकता है, यानी कि वो किसी काम को कर सकता है। तो एबिलिटी या क्षमता बताने के लिए हम can का यूज करते हैं। इसका स्ट्रक्चर है, सबसे पहले है सब्जेक्ट, उसके बाद में can, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी कि we one, और लास्ट में आएगा object. Subject plus can plus V one plus object. जैसे कि वह जा सकता है, he can go, he can go, वह जा सकता है। वह कर सकता है, he can do, he can do, वह कर सकता है। उसी तरह हम नाच सकते हैं, we can dance, हम नाच सकते हैं, we can dance. तो इस तरह से हम या फिर आप या फिर कोई और किसी काम को कर सकता है, इस वाले सेंस में हम can का यूज करेंगे। नेक्स्ट है did. अब did का इस्तेमाल सिंपल पास्ट टेंस के नेगेटिव सेंटेंसेस या फिर इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को बनाने के लिए किया जाता है। इसका स्ट्रक्चर है, इसके स्ट्रक्चर में सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर आएगा did, फिर नॉट, फिर have और लास्ट में आएगा object. Subject plus did plus not plus have plus object. इसका मतलब होगा कि किसी के पास कुछ नहीं था, यानी कि किसी के पास कोई चीज नहीं थी, इस वाले सेंस में हम did का यूज करेंगे। इसको एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। फर्स्ट है, मेरे पास कार नहीं थी, मेरे पास कार नहीं थी, इसे कहेंगे I did not have a car, I did not have a car, मेरे पास कार नहीं थी। इस सेंटेंस को हम सिंपल पास्ट यानी कि पास्ट इंडेफिनिट में भी लिख सकते हैं, पर उस सेंटेंस में हैव नहीं आएगा, उसके जगह वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। ओके, नेक्स्ट है, क्या आपके पास पैसे नहीं थे? इसे English में कहेंगे did you not have money, did you not have money, क्या आपके पास में पैसे नहीं थे? ये इंटरोगेटिव सेंटेंस है। उसके बाद है तुम्हारे पास किताब नहीं थी, इसकी English बनेगी you did not have a book, you did not have a book, तुम्हारे पास किताब नहीं थी। इसके बाद नेक्स्ट concept है must be. Must be का मतलब होता है जरूर, must be यानी कि जरूर। इसके स्ट्रक्चर में सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट, फिर must be और लास्ट में आएंगे अदर वर्ड्स। इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं। फर्स्ट वन is, वह पक्का घर पर हो सकता है या फिर वह ज़रूर घर पर हो सकता है। इसे English में कहेंगे he must be at home. He must be at home. उसी तरह अगर कहना है वह बैंक में हो सकता है, he must be at bank. He must be at bank. उसके बाद अगर कहना है वह पक्का सो रहा होगा या फिर वह ज़रूर सो रहा होगा, इसे English में कहेंगे he must be sleeping. He must be sleeping, यानी कि वह ज़रूर, वह पक्का सो रहा होगा। तो गाइज इस तरह से हम must be का यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज की इस वीडियो में बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक को हमने कवर किया है। यदि हमसे कुछ छूट गया हो तो ज़रूर कमेंट करके बताइए। चैनल पर अगर नए हो तो ऐसी ही इजी English लर्निंग वीडियोस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में एक नया टॉपिक आप सब लोगों के लिए लेकर। Till then keep learning, keep practicing, keep sharing, keep watching English यान, stay connected. Thank you so much for watching this video guys. Bye bye and take care.